अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हो आप सब? आप सभी को मेरी और मेरी फैमिली की तरफ से ईद मुबारक। तो ईद के दिन सबसे स्पेशल चीज़ होती है दूध खुरमा और sheer khurma. तो चलो उसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें चाहिए तीन लीटर दूध, जिसको हमने गर्म कर लिया था, एंड पाव किलो शुगर यानी कि चीनी, और खोवा लेंगे पाव किलो, एंड इलायची लेंगे, थोड़े पीसेस लीजिए छः से सात, वो खुशबू के लिए चाहिए हमें, एंड सेवइयाँ जिसको हमने घी में फ्राई कर लिया था, एंड तो ड्राई फ्रूट्स जिसको हमने पहले चॉप किया, फिर उसे घी में फ्राई कर लिया था। देखो देखो सब चीज़ें घी में फ्राई हुए हुए हैं। तो ये सारी चीज़ें हमें चाहिए sheer khurma और दूध खुरमा बनाने के लिए। तो चलो शुरू करते हैं बनाना। सबसे पहले हम लोग लेंगे एक वेसल और कंटेनर, जिसमें हम लोग डालेंगे खोवा और उसमें एक कप दूध डालेंगे। डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए, पूरा खवा उसमें मेल्ट होना चाहिए, वैसे करना है आपको। देखो इस तरह करना है। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, दूध को हाई फ्लेम पे हीट करेंगे गैस पे और उसे अच्छे से पका लेंगे थोड़ी देर के लिए। देखो जब तक हमारा दूध खुरमा बन रहा है, आप लोग मुझे कमेंट में बता रहा ईद कैसी जा रही है। फिर इसमें हम लोग हमारी चीनी डालेंगे जो हमने पाव किलो ली थी, एंड उसमें जो अभी हमने जो खवा और दूध की स्लरी बनाई थी वो डाल देंगे। डालकर मिक्स करते रहिए, मिक्स करते करते डालना है आप लोगों को, वरना खवा एक जगह चला जाएगा सिर्फ। और उसके बाद इलायची पाउडर, ये ऑप्शनल है, लेकिन मेरे हिसाब से आप लोग डालिए क्योंकि इससे बहुत ही अच्छी स्मेल आती है और टेस्ट भी थोड़ा एनहांस हो जाता है भाई। और इसके ऊपर ड्राई फ्रूट्स डालेंगे, हमारे दूध खुरमा और sheer khurma की रौनक। ड्राई फ्रूट्स डालकर अच्छे से पका लीजिए उसे। और बहुत इजी रेसिपी है, घर पे ज़रूर ज़रूर ट्राई करना। एंड लो फ्लेम पे रख कर हम लोग अब इसमें सेवइयाँ डालेंगे जिसको हमने घी में फ्राई कर लिया था, डालिए। और इनको घी में फ्राई करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और 30 मिनट के लिए यानी कि आधे घंटे के लिए हमें इसे पकाना है, अच्छे से पकाते रहिए। और ये हमारा बन चुका है दूध खुरमा। ओ my God, बहुत डिलीशियस बनता है भाई, आप लोग ज़रूर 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 ट्राई करना। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो please do like share and subscribe. और सबसे इजी dessert है यार ये। ठीक है, फिर अल्लाह हाफिज़।